मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य हैं, आत्मा ही परमात्मा है। दुनिया वाले क्या कहते हैं? आत्मा ही परमात्मा है नहीं। आत्मा और परमात्मा अलग रहे बहुकाल, सुंदर मेला कर दिया जब सतगुरु मिला दलाल। जब अपने ये अपन ये शब्द कहते हैं तो उसका यथार्थ अर्थ है कि आत्मा परमात्मा से बहुत काल से बिछड़ गई है। बहुत काल का अर्थ है बहुत समय से आत्मा परमात्मा से बिछड़ गई है। तो ये शब्द सिद्ध करते हैं कि आत्मा और परमात्मा अलग दो चीजें हैं, अलग दो चीजें हैं, दोनों में आंतरिक भेद है। परंतु दुनियावी मनुष्यों को पहचान ना होने के कारण वो इस शब्द का अर्थ ऐसे ही निकालते हैं कि मैं आत्मा ही परमात्मा हूं, परंतु आत्मा के ऊपर माया का आवरण चढ़ा हुआ है। आत्मा के ऊपर माया का आवरण चढ़ा हुआ है, होने कारण अपने असली स्वरूप को भूल गए। जब वो माया का आवरण उतर जाएगा फिर आत्मा वही परमात्मा है। तो दुनिया वाले क्या कहते हैं? आत्मा पर माया का आवरण चढ़ा हुआ है, इसलिए वो अपने आप को भूली हुई है, और जब ये आवरण उतर जाएगा तो आत्मा वही परम आत्मा है। तो वो आत्मा को अलग इस मतलब से कहते हैं और दूसरे लोग फिर इस मतलब से कहते हैं कि मैं आत्मा सो परम आत्मा हूँ। परंतु आत्मा अपने आप को भूलने के कारण दुखी बन पड़ी है। जब आत्मा फिर अपने को पहचान कर शुद्ध बनती है तो फिर आत्मा परमात्मा में मिल एक ही हो जाएगी। तो वो आत्मा को अलग इस अर्थ से कहते हैं, परंतु अपन तो जानते हैं कि आत्मा परमात्मा दोनों अलग चीजें हैं। न आत्मा परमात्मा हो सकती है और न आत्मा परमात्मा में मिल एक हो सकती है, और ना फिर परमात्मा के ऊपर आवरण चढ़ सकता है। तीन बात, परमात्मा पर आवरण नहीं चढ़ सकता, आत्मा परमात्मा में नहीं मिल सकते और आत्मा परमात्मा नहीं हो सकता।
शांति। और विस्तार से जानने के लिए विश्व में 140 देशों में प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें। और यदि कोई प्रश्न है तो 9213106986 पर केवल टेलीग्राम करें। 9650692270 पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम।